ओव श्यान्ति, 29 जुलाई 2024 आजके मुरली के महवाख्य, मीठे मीठे प्यारे प्यारे शीवाबा ने कहा मीठे बचे, बाबा आया है, तुम्हे ग्यान रत्म देने, मुरली सुनाने, इसलिए तुम्हे भी, तुम्हे कभी भी मुरली मिस नहीं करने है, मुरली से प्यार नहीं, तो बाब से प्यार नहीं, प्रश्न, सबसे अच्छा कैरक्टर कौन सा है, जो तुम्हे नौलेज, इस नौलेज से धारन करते हों, उत्तर, वाइसलेस बनना, यह सबसे अच्छा कैरक्टर है, तुम्हे नौलेज मिलती है, कि यह सारी दुनिया विशस विशस माना है ही characterless यहां किसी के पास कोई character नहीं है जो सच्छा character है वो हमें बाबा आकर के बताते हैं तो बाबा कहते हैं विशस माना ही characterless बाब आया है वाइसलेस वर्ल्ड स्थापन करने वाइसलेस देवताएं character वाले हैं कैरेक्टर सुधारते हैं बाप की याद से, ओम शांती, बच्चे तुम्हें पढ़ाई कभी मिस नहीं करना है, बच्चे पढ़ाई कभी मिस नहीं करनी है, स्वयम भगवान पढ़ा रहे हैं, तो पढ़ना है न, उचते उच बाप, उचते उच पढ़ाई, उचते उच अब केते हैं, पढ़ाई मिस नहीं करना है, अगर पढ़ाई मिस की, तो बच्छे भी मिस हो जाएंगे, मीठे मीठे रोहानी बच्छे कहां बैठे हैं, बच्छों को यह भी पता है, कि हर पांच हजार बच्छ बाद हम इस युनिवस्ट्री में दाखिल होते हैं, यह भी तु युकि मूर्ती अलग, बाप की अलग, टीचर की अलग होते हैं, यह मूर्ती एक ही है, परन्तु हैं तीनों ही, अर्थात बाप भी बनते हैं, टीचर भी बनते हैं, गुरु भी बनते हैं, मनुशिक की लाइफ में यह तीन मोख्य हैं, बाप, टीचर, गुरु वही हैं, ती एक बात समझने से तुम बच्चों को बहुत खुशी होनी चाहिए और ऐसी त्रमूरती युनिवस्टी में बहुतों को ले आकर दाखिल करना चाहिए. जिस युनिवस्टी में बहुत अच्छी पढ़ाई होती है, तो वहां पढ़ने वाले दूसरों को कहते हैं इस युनिवस्टी में पढ़ो. यहां नौलेज अच्छी मिलती है और कारक्टर स्पीस उधाते हैं. तुम बच्चों को भी दूसरों को ले आना है. माताएं माताओं को पुरुष पुरुषों को समझाएं देखो यह बाप भी है टीचर भी है गुरु भी है ऐसे समझाते हैं वह नहीं वह तो हर एक अपनी दिल से पोचे कभी अपने मित्र संबंधियों सक्खियों को समझाते हैं कि यह सुप्रीम बाप भी है, सुप्रीम टीचर भी है, सुप्रीम गुरु भी है, बाप सुप्रीम देवी देवता बनाने वाला है, बाप आप समान बाप नहीं बनाते, बाकि उनकी जो महिमा है उसमें आप समान बनाते हैं, बाप का काम है परवुरिष करना और प्यार करना ऐसे बाप को जरूर याद करना है उनकी भेंट और कोई से हो ना सके बल कहते हैं गुरु से शान्ति मिल्थी है परन्तु यह तो विश्व का मालिक बनाते हैं ऐसे भी कोई नहीं कहेंगे कि हम सब आत्माओं का बाप हो यह किसको पता नहीं है कि सबी आत्माओं का बाप कौन हो सकता है एक बेहत का बाप जिसी हिंदू, मुसल्मान, क्रिश्चन आदी सब गौड़ फादर जरूर कहते हैं बुद्धी जरूर निराकार तरफ चाती है यह किसने कहा आत्मा ने कहा गौड़ फादर तो जरूर मिलना चाहे फादर सिर्फ कहे और कभी मिले ही नहे तो वह फादर कैसे हो सकता सारी दुनिया के बच्चों की जो आश है वह पूर्ण करते हैं सब की कामना रहती है कि हम शांती धाम चाहे आत्मा को घर याद पढ़ता है आत्मा रावड राचे में ठक गई है अंग्रेजी में भी कहते हैं ओ गौर्ड फादर लिवरेट करें तमों प्रधान बनते बनते पाड बजाते बजाते शांती धाम चले जाएंगे फिर पहले सुख धाम में आते हैं ऐसे नहीं पहले पहले आकर विशिष बनते हैं नहीं बाप समझाते हैं यह है वेशिया लग रावड राज इसे रोरव नर्क कहा जाता है भारत में वाइस दुनिया में कितने शांस्त्रों कितनी पढ़ाईगी पुस्त के हैं यह सब खत्म हो जाएंगे बाप तुमको यह जो सौगात देते हैं वह कभी जनने वाली नहीं यह है धारना करने की जो काम की चीज नहीं होती उसको जलाया जाता है ज्यान कोई शास्त्र नहीं चुच जलाया जाए तुमको नौलेज मिलती है जिससे तुम 21 जन पत पाते हो जो बाबा हमें समझ देते हैं उस समझ से हम समझदार बनते हैं और फिर हम समझदार बनकर ऐसी दुनिया में जाते हैं जहां सुख शांती जहां किसी प्रकार की कोई वस्तु आप्राप्त नहीं होती और शास्त्र आती पढ़ने से कोई शुख शांती की दुनिया में नहीं जाते तो बाबा कहते हैं यह कोई शास्त्र में है जो जलाया जाए तो तुमको knowledge मिलती है जिससे तुम 21 जन्म पत पाते हो ऐसे नहीं कि इनके शास्त्र हैं जो जला देंगे नहीं यह ज्याना पे ही प्राया लोग हो जाता है क्योंकि ज्यान सागरबाप की ज्यान हमें आकर देते है वो ज्यान की चादी हम बच्चों के पास हो ही नहीं सकती दे ही नहीं सकती यह ड्रामा में ही नहीं तो बाबा केते हैं यह प्राया लोग हो जाता है कोई पढ़ने की किताब आती नहीं है ज्यान विज्यान धबन नाम भी है परन्तु उनको पता नहीं कि यह नाम क्यों पढ करते हूं विज्ञान माना शांतिधा वी ज्ञान शांतिधा तो बाबा केते हैं ज्ञान से भी तुम परे जाते हूं ज्ञान में पढ़ाई के आधार से फिर तुम राचे करते हूं तुम ज्ञान और विज्ञान बाबा क्या समझा रहे हैं कि विज्ञान माना जहां सिर्फ चांदती है। ज्यान से तुम का पढ़ाई करके कहां जाते हो। राज भागे संभालते हो। तो बाबा केती हैं तुम समझते हो। हम आत्माओं को बाप आकर पढ़ाते हैं। नहीं तो भगवान बाच हो जाए भगवान को सुक्षम दाते हैं ज्यान से विज्यान बहुत सुक्षम है ज्यान से भी परे जाना है ज्यान स्थूल है हम पढ़ाते हैं आवाज होता है तर्मात्मा जो हमें ज्यान देते हैं उसमें आकार सब कुछ है तो बाबा केते हैं ज्यान स्थूल है हम पढ़ाते हैं आवाज होता है नविज्यान सुक्ष में है, इसम्यावाद से परेशांती में जाना होता है। जिस शांती के लिए ही भटकते हैं। सन्यासियों के पास जाते हैं। परन्तो जो चीज बाप के पास है, वह दूसरे कोई से मिलने ही सकती है। हचियों करते, खड़े में बैठ जाते, परन्तो इससे कोई शांती मिलना सके। यहां तो तकलेफ की कोई बात नहीं। पढ़ाई भी बहुत सहज, सात रोज का कोर्स उठाया जोता है। सात रोज का कोर्स करके फिर भल कहां भी वहाँ चला जाये। ऐसे और कोई जिस्मानी कॉलेज में करना सके। तुमारे लिए कोर्स ही यह सात रोज का है। सब समझाया जाता है। परन्तो सात रोज कोई देना सके। बुद्धियों कहा ना कहा चला जाता है। तुम तो भच्छी में पड़े। कोई के शक्र नहीं देखते थे। कोई से बात नहीं करते थे। बाहर भी निकलते नहीं थे। तब पस्या के लिए सागर के कंठे पर जाकर बैठते थे। याद में। उस समय यह चक्र नहीं समझा था। यह पढ़ाई नहीं समझते थे। बाबा केते हैं, पहले पहले तो बाबा से योग चाहिए, बाबा से मन बुत्ती का जोग चाहिए, बाब का परिचे चाहिए, फिर पीछे टीचर चाहिए, पहले तो बाब के साथ योग कैसे लगाए, उसे रिष्टा कैसे जोड़े, उसे याद कैसे करें, सबसे पहले बाबा को जानना है फिर पीछे पीछ तो बाबा केते हैं यह भी सीखना पड़े क्योंकि यह बाप है अशरीरी दूसरे तो कोई मानते ही नहीं कहते हैं गौर्ट फादर ओमनी प्रिसंट बस सर्विव्यापी का ज्ञान ही चला आता है अभी तुम्हारे गुद्धी में वह बात नही है तुम तो स्टूडेंट हो बाप कहते हैं अपना धंदा आते भी बल करो परन्तु क्लास चरूप पड़ो ग्रहस्त गभार में पहल रहो अगर कहते स्कूल में नहीं जाना है तो फिर बाप भी क्या करें अरे भगवान पढ़ाते हैं भगवान भगवती बनाने भगवान मैं तुमको राजाओं का राजा बनाता हूं, तो क्या भगवान से राजयोग नहीं सिखेंगे, ऐसे कौन ठहर सकेंगे, इसलिए ही तुम्हारा भागना हुआ, विश से बचने के लिए भागे, तुम आकर भच्ची में पड़े, जो कोई देखना सके, मिलना सके, कोई को अखते ही नहीं थे, तो फिर दिल किस से लगाए, यह बच्चों को मिश्चर भी है कि भगवान पढ़ाते हैं, फिर भी बहाना करते हैं, बिमारी है, यह काम है, बहुत तो बहुत शिफ्ट देज सकते हैं, आज कुल स्कूल में शिफ्ट बहुत देते हैं, यहां कोई जास् सिफ्व अल्फ और बे को समझने लिए बुद्धी अच्छी चाहिए, अल्फ और बे यह याद करूं सभी को बता, त्रमूरती तो बहुत बनाते हैं, परंटु उपर में शिबाबा दिखलाते हैं, यह थोड़े ही समझते हैं घूता का बगवान शिब हैं, जिस द्वारा यह नौलेज लेकर विष्णु बनते हैं, राजियोग है अभी यह है बहुत जन्मों के अंत का जन्म, कितने सहच समझाने हैं, किताब आदी तो कुछ भी हाथ में नहीं है, सिर्फ एक बैज हो, उसमें भी सिर्फ उत्रमूरती का चित्र हो, जिस पर समझाना है कि बाप कैस moji द्वारा पढ़ाये पढ़ाकर विष्णु समान बनाते हैं, कई समझते हैं हम रादेय जैसाबन का लश तो माताउं को मेलता हैं, गोया रादें के बहुत जन्मों के अंत में उनको कलश मिलता हैं, यह राज की बाप ही समझा सकते हैं, और कोई मनुश नाट्र में जानते रोज नहीं, तो पूछना चाहिए, इतने रोज तुम क्या करते थे, बाप को याद करते थे, स्वादर्शन चक्र फिराते थे, जो बहुत देरी से आते हैं, उनसे लिख कर भी पूछना चाहिए, कई बदली होकर जाते हैं, फिर भी कोई सेंटर का तो जरूर है, उनको मंत्र मिला हुआ है, बाप को याद करना है, और चक्र को फिराना है, बाप ने तो बहुत सहज बात बताए है, अक्षर ही दो ही, मन्मना भव, मुझे याद करो और वर्से को याद करो, इसमें सारा चक्र आ जाता है, जब कोई शरे छोड़ते हैं, तो कहते हैं, फलाना स्वर्ग परंतो स्वर्ग क्या है, किसको पता नहीं, दुम अभी समझते हो, वहां तो राजाई है, ऊचते ऊच, ऊच से लेकर नेच तक, साहुकार से लेकर गरीब तक से अप्सुखी होते हैं, कोई किसी भी मर्तवे का हो, चाहे वो रोयल फामली का चान डाल हो, चाहे जो प्रजा है चान डाल, चाहे फिर वो प्रचा का नौकर चाकर हो, चाहे महलों का नौकर चाकर हो, लेकिन वहाँ बाबा केते उच से लेकर नीच तक साहोकार से लेकर गरीब तक सब सुखी होते हैं, यहाँ है दुखी दुनिया, वहाँ है सुखी दुनिया, बाब समझाते तो बहुत अच नहीं आते हैं, तो उनसे पोछना है, तुम कितना बाप को याद करते हो, स्वात अच्छन चक्र फिराते हो, खाओ, पियो, पिरो, उसकी कोई मना नहीं है, इसके लिए भी ताइम निकालो, औरों का भी कल्मियान करना है, समझो, कोई का कपड़े साफ करने का काम हो, बहुत ल बोलो, तुम सूल कपड़े दुलाते हो, वरनतु यह जो तुम्हारा शरीर रूपी कपड़ा है, यह तो पुराना मेला वस्तर है, आत्मा भी तमो प्रधान है, उनको सतो प्रधान स्वक्ष बनाना है, यह सारी दुनिया तमो प्रधान, तमो प्रधान पदित, कल्यू भी आत्मो प्रधान से सतो प्रधान बनने के लिए लक्ष है ना, अब करो ना करो, समझो ना समझो तुम्हारी मच, तुम आत्मा हो ना, आत्मा जरूर पवित्र होनी चाहिए, अभी तो तुम्हारी आत्मा इंप्योर बो गई है, आत्मा और शरीर दोनों मेले ही, उनको साफ प्रधनी के लिए तुम बाप को याद करो, तो गारंटी है, तुम्हारी सोल एकदम सो प्रतिशत पवित्र सोना बन जाएगे, फिर जेवर भी अच्छा बनेगा, माने ना माने, तुम्हारी मर्च, या भी कितनी सर्वेस हो, डॉक्टर्स पास जाओ, कॉलेजों में जाओ, बड़े बड़ों को जाकर समझाओ, कि कैरक्टर बहुत अच्छा होना जाओ, यहां तो सब हैं कैरक्टरलेस, बाप कहते हैं, वाइसलेस बनना है, वाइसलेस दुनिया थी न, अभी विशेस है, अर्थात कैरक्टरलेस, कैरक्टर बहुत खराब हो गए, वाइसलेस बनने के बिना सुधरिंगे रहे, यहां मनुशे हैं ही कामी, अभी विशेज दुनिया से वोइसलेस वर्ल्ड एक बाप ही स्थापन करते हैं, बाकी पुराने दुनिया विनाश हो जाएगे, यह चक्र है, इस गोले में समझानी बहुत अच्छी हो, यह वोइसलेस वर्ल्ड थी, जहां देवी देवतार राज्ची करते थी, अभी वो कहां गए, आत्मा दुविनाश होती नहीं, एक शरीचों दूसरा लेती है, देवी देवताओं ने भी 84 जन लिया है, अभी तुम सयाने बने, आगे तुमको कुछ भी पता नहीं था, अभी यह पुरानी दुनिया कितनी है, तुम फील करते हो, बाबा जो कहते हैं वह तो पपरोब ठीक है, वहाँ तो है ही पवित्र दुनिया, यह पवित्र दुनिया ना होने कारण अपने बर वेता के बादले हिंदू नाम रख दिया है, हिंदूस्तान में रहने वाले हिंदू कह देदे, अभी तुम इस चक् आप समझाते हैं ऐसे फिर बैठ रिपीट करना चाहिए मुख्य मुख्य अक्षन नोग करते चाहिए फिर सुनाओ बापने यह यह पॉइंट सुनाई हैं बोलो मैं तो गीता का ज्यान सुनाता हूं यह गीता का ही युग हो चार युग है यह तो सब जानते हैं छबक युग हो यह सत्य त्रेत द्वॉपर गलयूगशोल संगम यूग यह है लेप यूगरि का किसको भी पता नहीं तुम जानते वो यह पुर्शोतम संगम यूग है मनुशे शिव जयनती भी मनाते हैं परन्तु वो कब आये क्या किया या नहीं जानते जानते नहीं शिव जयनती के बाद है कृष्ण शिव जयनती के बाद है कृष्ण जयनती फिर लाम जयनती पहले आता है बाबा कहते हैं शिव जयन्ती अज्ञान अधेरा दूर करने के लिए फिर आती है खृष्ण का जन्म खृष्ण जयन्ती फिर बाबा कहते है त्रेता में राम जयन्ती जगदंबा जगत पिता की जयन्ती तो कोई मनाते नहीं सब नंबर वार आते हैं अभी तुमको यह सारी नौलेज मिलती है आच्छा मेठे मेठे सिखे लधे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद्यार और गुद मौनिंग रूहानी बाब की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी मात पिता बाब दाडा को याद प्यार और गुद्मॉर्णिंग शुक्रिया दारना के लिए मुख्य साथ, पहला बाब ने कहा हमारा बाप सुप्रीम बाप, सुप्रीम टीचर, सुप्रीम सत्गुरु है, यह बात सत्को सुनानी है, अल्फ और बे की पढ़ाई पढ़ानी है, दुसरा ज्यान अर्थात श्रिष्टी चक्र की नौलेज को धारन कर स्वाद अर्षन चक्रधारी बनना है, और विज्यान अर्थात आवाद से परे, शान्ती में जाना है, साथ रोज का कोर्स लेका फिर कहां भी रहते पढ़ाई करने हैं, वर्दान है सेवा में मान, शान के कच्च अर्षन के फल को त्याग सदा प्रसंचित रहने वाली अभीमान मुक्त भाव, रोयल रोप के इक्षा का स्वरूप नाम मान और शान है, कि इस लौकिक नाम का शरी रूपी नाम का मान हो, संवान हो, मुझे पूछे, लेकिन मैं मुझे सब जाने, लेकिन मैं मैं को नहीं ज उनका नाम अल्पकाल के लिए हो जाता है, लेकिन उच्पद में नाम पीछे हो जाता है क्योंकि कच्छा फल खालिया। कई बच्चे सोचते हैं कि सेवा की रिजल्ट में मेरे को मान मिलना चाहे। लेकिन यह मान नहीं अभिमान है। कच्छा अभिमान है वहां प्रसनता नहीं रह सकती। इसलिए अभिमान मोक्त वन सदा प्रसनता कानुभव करो। स्लोगन पर्मात्म प्यार के शुकदाई जूले में जूलो तो दुख की लहरा नहीं सकती। झाल